आज मैं आप लोगों के सामने एक मज़ेदार सा नाश्ता लेकर आई हूँ, बहुत ही चटपटा सा, अंदर बहुत ही जालीदार। तो इस नाश्ते में मैंने ना तो दही का इस्तेमाल किया है और ना ही पाउडर का और ना ही इनो का, मतलब सोडा भी मैंने इस्तेमाल इस्तेमाल नहीं किया है। ये देखिए ऊपर से कितना क्रिस्पी है, इसकी आवाज़ सुनिए, और ये अंदर से उतना ही जालीदार बना है। ये देखिए जिस तरह हम ढोकला बनाते हैं अंदर से बहुत जालीदार होता है, ठीक है नाश्ता भी अंदर से बहुत ही जालीदार है। और इसकी चटनी तो वाओ, मज़ा आ जाए। अगर इस नाश्ते को आप एक बार बनाकर खा लेंगे ना तो इडली वड़ा खाना भूल जाएंगे। तो hello everyone, welcome to my Brijrajkitchen. तो करना क्या है, एक कढ़ाई को गर्म करना है जिसमें डालना है तेल। तेल जब गर्म हो जाए तो इसमें डालेंगे थोड़ा सा जीरा और आधा चम्मच से थोड़ा सा कम अजवाइन। तो इनको दो से तीन मिनट भून लेना है। जब जीरा चटकने लगे तो यहाँ पर मैंने एक कटोरी सूजी का इस्तेमाल किया है। तो आप सूजी मोटी वाली या फिर बारीक किसी भी सूजी का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब यहाँ मैंने फ्लेम को मीडियम कर लिया है और सूजी को हमें भूनना है। हमें इसे ज़्यादा गोल्डन कलर नहीं लाना है, हमें इसे तीन से चार मिनट ही भूनना है। अब यहाँ क्या करते हैं, नमक डाल देते हैं। यहाँ स्वाद के अनुसार नमक डालना है। नमक हम थोड़ा कम ही डालेंगे क्योंकि चटनी में भी हम नमक का इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा हो जाएगा तो टेस्ट बेकार हो जाएगा। तो नमक भी सूजी के साथ मिक्स हो गया अच्छी तरह से और तीन मिनट हो भी गए हैं। तो चलिए पानी डाल देते हैं। तो यहाँ मैंने जिस कटोरी से सूजी का इस्तेमाल किया था ठीक उसी कटोरी से अभी तक मैंने दो कटोरी पानी डाला है। मैं थोड़ा सा पानी और ऐड कर ले रही हूँ। सवा दो कटोरी मैंने पानी ऐड कर लिया। आप लोगों को तो पता ही होगा एक कटोरी सूजी के लिए दो कटोरी पानी की ज़रूरत होती है। तो मैंने यहाँ पर थोड़ा सा पानी की मात्रा बढ़ा दिया है ताकि हमारा नाश्ता थोड़ा सॉफ्ट बने। अब इसे हाई फ्लेम पर हमें पकाना है। तो ये देखिए थिक होना शुरू हो गया है। तो हमें जब तक ये डो के आकार का ना हो जाए तब तक हमें इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। तो हाई फ्लेम पर यहाँ देखिए डो का आकार आ चुका है, इसका पानी सूजी ने सारा सोख लिया है। तो हाई फ्लेम पर मैं इसे पका ली हूँ अच्छी तरह से, एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। तो अब यहाँ गैस को मैं बंद करूँगी और इसे हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं। अब ये बहुत गर्म है, देखिए स्टीम निकल रहा है। तो अभी हम बनाएंगे तो हमारा हाथ जल जाएगा, इसलिए इसे दो मिनट के लिए हम छोड़ देते हैं ताकि थोड़ा भाप निकल जाए। और इस नाश्ते को बनाने के लिए हमें बहुत ज़्यादा ठंडा नहीं करना। अगर आप, आपका ये नाश्ता अगर ठंडा हो गया तो फिर इसका आकार नहीं बन पाएगा। इसलिए जब डो थोड़ा गर्म रहे तभी ही हाथों पर तेल लगा लीजिए ताकि सूजी हाथों में चपकता है, आप लोगों को तो पता ही होगा। तो इसको थोड़ा सा मसल लेंगे, थोड़ा दाब देंगे ताकि जल्दी ये ठंडा ना हो और फटाफट चलिए नाश्ता बना लेते हैं। तो यहाँ पर थोड़ी सी मैंने लोई निकाली है और इसको एक टिक्की का आकार दिया और यहाँ उंगली की सहायता से इसमें छेद कर ले रही हूँ। तो ये देखिए मेंदू वड़ा का आकार मैंने दे दिया। तो हमारा यह मेंदू वड़ा तैयार हो गया है, समझिए सूजी का। तो इसी तरह मैं दूसरा भी बना ले रही हूँ फटाफट।
तो ऐसे एक एक करके हम सारे सूजी के नाश्ते को बना लेंगे। और ये देखिए देखने में कितना सुंदर लगा है, तो सोचिए खाने में कितना मज़ेदार होगा। तो चलिए अब चटनी भी बना लेते हैं। तो यहाँ पर मैंने आधा कटोरी मूंगफली का इस्तेमाल किया है। तो यहाँ पर मैंने मूंगफली को भून लिया है, इसके छिलकों को मैंने निकाल लिया है। और यहाँ मैंने डेसिकेटेड नारियल का इस्तेमाल किया है। तो आधा कटोरी नारियल भी लेंगे, एक इंच अदरक का टुकड़ा, तीन लहसुन की कलियाँ, चार सूखी लाल मिर्च। आप किस आप इसकी जगह हरी मिर्च का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और नमक डालना है थोड़ा सा स्वाद के अनुसार। आधा चम्मच जाएगा इसमें अमचूर पाउडर। अगर आपके पास अमचूर पाउडर नहीं है तो आप नींबू का रस या फिर इमली का पानी भी इसमें डाल सकते हैं। तो अब आधा कटोरी पानी डालना है और इसे हमें बारीक पीस लेना है। अगर आपके पास सूखा नारियल नहीं है तो उसकी जगह आप ताज़े नारियल का भी इस्तेमाल कर सकते हो। तो एक पैन अब गर्म करना है जिसमें हमें सरसों का तेल डालना है एक चम्मच। सरसों का तेल जब गर्म हो जाए तो यहाँ पर हम डालेंगे थोड़ा सा जीरा और आधा चम्मच काला सरसों। सरसों को चटकने देते हैं, फिर एक हरी मिर्च कटी हुई डाल देंगे काट कर और कड़ी पत्ता डाल देंगे। अब इनको सौटे करते हैं। तो ये देखिए तड़का तैयार हो चुका है। अब ये जाएगा सीधा चटनी में। तो यहाँ सारे तड़के को मैं चटनी में डाल दे रही हूँ। वाह, कितना प्यारा लग रहा है, सोचिए खाने में कितना मज़ेदार और बहुत ही yummy होगा। तो यहाँ चटनी में अच्छे से मिक्स कर देते हैं तड़के को। तो ये देखिए अब यहाँ कढ़ाई को मैंने गर्म कर दिया, जिसमें मैंने तेल गर्म करने के लिए रख दिया था। तेल जब गर्म हो जाए तो यहाँ पर हम नाश्ते को इसमें डाल देंगे और मीडियम फ्लेम पर इसे हमें हल्का गोल्डन होने तक पका लेना है। तो उलटते पुलटते रहना है और इसे हमें फ्राई कर लेना है। तो ये देखिए इसमें गोल्डनपन आ गया है। तो अब यहाँ इसे हम बाहर निकाल लेते हैं, ज़्यादा गोल्डन नहीं करना है। तो अब इसे एक प्लेट में निकाल लेते हैं। ये देखिए हमारा नाश्ता बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है। तो बचे हुए तेल में बचे हुए नाश्ते को फिर से डाल देते हैं और उनको भी फ्राई कर लेते हैं। तो ये देखिए मज़ेदार सा suji ka nasta बनकर एकदम परफेक्ट तैयार हो चुका है। और देखिए एक कटोरी से मैंने ढेर सारा नाश्ता बनाया है। अगर ज़्यादा लोगों को खिलाना है तो दो कटोरी सूजी का इस्तेमाल करिए और ढेर सारा नाश्ता बनाए। ये देखिए बहुत ही प्यारा लग रहा है खाने में, बहुत ही टेस्टी। तो ऊपर से बहुत ही क्रिस्पी है और अंदर से बहुत ही जालीदार। तो यहाँ पर नाश्ता तैयार हो चुका है। देखने पे बहुत ही प्यारा लग रहा है ना। तो कहीं मेहमान आए ना तो आप इस नाश्ते को आसानी से बना सकते हैं और बनाना तो बहुत सरल है, आपने देख ही लिया। तो चलिए इसकी आवाज़ थोड़ा सा फिर से सुना देती हूँ आप लोगों को। तो ये देखिए इसकी आवाज़, ये कितना क्रिस्पी है।
आप देख सकते हैं। अब मैं इनको तोड़कर दिखाती हूँ अंदर के भाग को, जो जालीदार है। ये देखिए, साइड के लेयर को छोड़ दिया है, अंदर से बहुत ही जालीदार है और बहुत ही टेस्टी है। ये देखिए, अब ये जाएगा चटनी में। अब इसे हम सर्व कर लेते हैं इस तरह से। तो एकदम सिंपल सी रेसिपी लेकर आए हूँ। मुझे लगता है आप लोगों को मेरा वीडियो ज़रूर पसंद आएगा। तो अगर मेरा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें और आप भी सूजी से चटपटा सा नाश्ता बनाएं।